हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट ईवीएस के वर्कशीट नंबर 15 को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है अवर हेल्पर्स। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, state whether these statements are true और फॉल्स। बच्चों बताना है कि नीचे जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं ये ट्रू हैं यानी कि सही हैं या फिर फॉल्स, it means गलत हैं। तो फर्स्ट है the street would be dirty if there is no sweeper. यदि कोई भी स्वीपर नहीं होगा तो जो गलियां हैं वो गंदी होंगी। तो बच्चों यस it is true, सही है ये। A postman brings letters and parcels for us. एक डाकिया हमारे लिए पार्सल्स और लेटर्स लाता है, तो ये भी ट्रू है। Next is a person who mends shoes is known as barber. एक व्यक्ति जो कि हमारे शूज़ को ठीक करता है उसे बार्बर कहते हैं, नाई कहते हैं। तो बच्चे फॉल्स है, गलत है। Next is a person who examine sick people and treat them is a doctor. एक व्यक्ति जो कि बीमार लोगों की देखभाल करता है, उसका इलाज करता है, उसे डॉक्टर कहते हैं। तो बच्चों ये सही है, ट्रू है। We must pay respect to our helpers. हमें अपने सहायकों की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। तो बच्चों ये भी ट्रू है। Next is a tailor catches thieves and criminals. एक दर्जी जो है वो चोरों और अपराधियों को पकड़ता है। तो बच्चों ये फॉल्स है, यहाँ पर फॉल्स का निशान लगाएंगे। बच्चों टेलर जो है वो क्लॉथ स्टिच करता है, कपड़े सिलता है। नेक्स्ट है a barber trims our hair. एक नाई हमारे बाल काटता है। तो बच्चों ये ट्रू है। Next is a farmer grow food grain fruits and vegetables. एक किसान फल सब्जियां अनाज आदि उगाता है। तो बच्चों ये सही है। A plumber repairs the leaking taps and pipes. एक नलसाज जो है वो पाइप्स को ठीक करता है, टैप्स को ठीक करता है। तो ये भी सही है। A chef makes dishes at a restaurant. एक शेफ जो है रसोइया वो रेस्टोरेंट में डिशेस बनाता है। तो बच्चों yes it is true. Now identify and name the helpers in given pictures. बच्चों नीचे दिए गए पिक्चर्स में हेल्पर्स को पहचानना है और उनके नाम लिखने हैं। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में कौन सा हेल्पर है? ये है पोस्टमैन, डाकिया। नेक्स्ट पिक्चर में है फार्मर, किसान। नेक्स्ट में है पुलिस। नेक्स्ट इज टीचर, शिक्षक, डॉक्टर एंड सोल्जर। ये बच्चों सिपाही हैं। Life skill, rain water harvesting, ground water. We all are aware, हम सभी जानते हैं that water is essential for life, कि जीवन के लिए पानी आवश्यक है। But drinking water resources are limited, लेकिन पीने के पानी के रिसोर्सेज बहुत ही सीमित हैं। And its demand is very high, लेकिन इसकी मांग जो है वो बहुत अधिक है। So we all need to work on the concept of water conservation, इसीलिए हम सभी को वाटर कंजर्वेशन के कंसेप्ट पर वर्क करने की ज़रूरत है। इन दिस रिगार्ड, इस संबंध में collecting rain water through rain water, बारिश के पानी के द्वारा बारिश के पानी को इकट्ठा करना and recharging ground water level is very important. और पृथ्वी के जो हमारी भू है, भू इट मीन्स पृथ्वी है, पृथ्वी के पुनर्भरण के लिए यह बहुत ही आवश्यक है। इट मीन्स ये ग्राउंड वाटर के लेवल के लिए बहुत ही आवश्यक है। Rain water harvesting is the process of collecting and storing rain water. Rain water harvesting जो है ये बारिश के पानी को इकट्ठा करना और इसको स्टोर करने की एक प्रोसेस है, प्रक्रिया है। Recharging ground water is an easy way to meet water requirements during the crisis period. Ground water को बढ़ाकर विपत्ति के समय में हम पानी की अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। Identify the picture showing water harvesting for ground water conservation. Ground water conservation के लिए जो पिक्चर जल का संरक्षण शो करती है उन्हें पहचानना है। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में यहाँ पर वाटर को कंजर्व किया गया है, इससे क्या हो रहा है, ग्राउंड वाटर लेवल जो है वो बढ़ रहा है, तो इस पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों जो फसल है इसमें पानी लगाया गया है, तो बच्चों यहाँ पर पानी का कोई स्टोर नहीं है। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर वाटर को स्टोर किया गया है जिससे ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन हो रहा है। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर भी रेन वाटर को कलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पानी है बच्चों ग्राउंड वाटर का कंजर्वेशन हो रहा है। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर इसे बनाया गया है जिससे कि रेन वाटर इसमें कलेक्ट होगा, जिससे जो हमारा ग्राउंड वाटर लेवल बढ़ जाएगा। संस्कार शाला International Literacy Day is observed on eighth September every year to make people aware of the importance of literacy. लोगों को साक्षरता के महत्व के बारे में जागरूक करने के लिए प्रत्येक वर्ष 8 सितंबर को इंटरनेशनल लिटरेसी डे को सेलिब्रेट किया जाता है। Which no doubt is a matter of dignity and human rights, जो कि इसमें कोई संदेह नहीं है, यह एक सम्मान का मामला है और मानवीय अधिकारों का। Let us tell you that it is a key component of the UN Sustainable Development Goals. यह संयुक्त राष्ट्र संघ के सतत विकासात्मक लक्ष्यों का एक महत्वपूर्ण घटक है। A person who never made a mistake, एक व्यक्ति जिसने कभी भी गलती नहीं की, नेवर ट्राइड एनीथिंग न्यू, तो उसने कभी भी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। किसने कहा है? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। नाउ फूड एंड ड्रिंक, Make and eat vegetable sandwiches, vegetable sandwich बनाकर खाइए। एक्टिविटी में है learn to identify spices by their fragrance, मसालों की खुशबू से उनकी पहचान करना सीखें। गेम है which of us did jump higher, हम में कौन ऊंचा कूदे। अब है बच्चों daily routine. Include the following habits in your daily routine. दी गई आदतों को अपनी डेली रूटीन में इंक्लूड करें, शामिल करें। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.